दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि बिहार ITI का सेकंड seat allotment letter आने वाला था, लेकिन अभी तक टेक्निकल इशू के कारण नहीं आया है। दोस्तों, अगर आप लोगों का अच्छा रैंक होगा तो ज़रूर आपका रैंक में आएगा। दोस्तों, अगर आएगा तो आप अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने में किस प्रकार से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाता है तो आपको हम इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ बताऊंगा। तो दोस्तों, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि इस तरह से नॉलेजेबल वीडियो आप तक तुरंत पहुंचती रहे। दोस्तों, इस तरह का लाइव डेमो आप लोग को पहली बार यूट्यूब पर देखने को मिल रहा है। दोस्तों, अगर आप भी बिहार ITI का सेकंड seat allotment letter में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे तो ये वीडियो वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसीलिए इस वीडियो को आप लोग पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आप लोग को इस वीडियो में समझ में आएगा। दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख लीजिएगा तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में कोई परेशानी नहीं होगी। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, जब आप सारा डॉक्यूमेंट यहाँ पे तैयार कर लेंगे तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना पड़ेगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के बाद आपको यहाँ पे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, कैंडिडेट कॉपी इस तरह का आपको मिलेगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, इस तरह का आपको कॉपी मिला है। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे Bihar combined competitive examination board provisional admission और यहाँ पे आपको करंट डेट का ऑप्शन भी यहाँ पे दिखाई दे रहा कि ग्यारह बजकर इकतीस मिनट पे इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया गया है। और यहाँ पे काउंसलिंग राउंड फर्स्ट है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं। तो आप लोगों का सेकंड भी इसी तरह का आएगा। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा नाम, आपको कैटेगरी यहाँ पे पूरा डिटेल इस फॉर्म में दिया गया है कि कोर्स ITI counselling, और यहाँ पे रैंक भी जारी किया गया है। किस तरह से आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यू आर एक सौ अठहत्तर और एस सी कैटेगरी से उनचालीस है। यहाँ पे एड्रेस भी इसका जहाना दिया गया है। यहाँ पे आप लोग को पूरा डिटेल इस यहाँ पे हार्ड कॉपी में मिलेगा। और यहाँ पे रिपोर्टिंग डेट का भी यहाँ पे डेट दिया गया है कि 4 फरवरी 2021 का इसको रिपोर्टिंग डेट का एड्रेस मिला था। और यहाँ पे अलॉटमेंट डिटेल भी दिया गया है, रिपोर्टिंग सेंटर जहाँ पे आपको आईटीआई महनार का इसमें यहाँ पे मिला गया है। और इसको अलॉटमेंट ब्रांच इलेक्ट्रीशियन से इसको मिला गया है ट्रेड, और इलेक्ट्रीशियन से इन्होंने आईटीआई का एडमिशन कराया है। दोस्तों, अगर आप सेकेंड seat allotment letter में भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएंगे तो यहाँ पे दोनों का सेम प्रोसेस रहेगा, किसी भी तरह का अलग प्रोसेस नहीं रहेगा, दोनों का सेम रहेगा। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी किया गया है और इसका लिस्ट यहाँ पे देख सकते हो, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि फ़ी मोड यहाँ पे कैश लिया गया है और यहाँ पे बिलिंग स्टेटस यस है। यहाँ पे आप यो आप लोग यहाँ पे कैश भी देख सकते हो और बैंक ड्राफ्ट भी नहीं बनाओगे तो भी चलेगा। और यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंट इसका वेरीफाई किया गया है और यहाँ पे सभी चीज़ को यहाँ पे लिया गया है। और यहाँ पे पार्ट ए पार्ट बी का ऑनलाइन एप्लीकेशन आईटीआई का भी यहाँ पे जमा किया गया है। इन्होंने इनके द्वारा यहाँ पे पूरा फॉर्म यहाँ पे जमा लिया गया है और यहाँ पे पूरा वेरीफाई स्टेटस में दिखा रहा है।
और यहाँ पे जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे पार्ट ए और पार्ट बी का भी यहाँ पे वेरीफाई है और यहाँ पे पूरा डिटेल इसको लिया गया है। दोस्तों आप भी यहाँ पे इस तरह से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं और इसमें किसी भी तरह का परेशानी ना हो, इसीलिए आप लोग पूरा यहाँ पे डॉक्यूमेंट तैयार करके रखें। आप लोग जैसा कि यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे इतना सारा डॉक्यूमेंट लग रहा है, आप लोग भी तैयार करके रखें जिससे कि कोई परेशानी ना हो आईटीआई एडमिशन कराने में। तो सबसे पहले आप यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंट अपना तैयार कर लें, फिर अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने के लिए यहाँ पे निकलें। और दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि allotment letter में यस किया गया है, यानी कि इसका allotment letter डाउनलोड हो गया है और इसका भी मिल गया। और, और यहाँ पे आप लोग यहाँ पे पूरा इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसमें बताया गया है कि बैंक ड्राफ्ट के द्वारा आप लोग को मनी पे करना है, तो आपको सिंपली ऐसे भी पे कर देना, कैश भी दे सकते हो और यहाँ पे बैंक ड्राफ्ट के लिए दिया गया है तो आप सिंपली कैश भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे यही इंस्ट्रक्शन दिया गया है। और यहाँ पे आप लोग नीचे भी देख पा रहे होंगे कि signature of admission in charge, यहाँ पे एडमिशन चार्ज का यहाँ पे सिग्नेचर किया गया है और सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, यहाँ पे कैंडिडेट्स यहाँ पे सिग्नेचर कराया गया है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे दोनों का सिग्नेचर यहाँ पे करा गया है। तो दोस्तों यहाँ पे इस तरह का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाता है। और बिहार ITI का सेकेंड seat allotment letter जो जारी किया जाएगा उसका भी इसी तरह से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। आप लोग इस तरह से यहाँ पे पूरा डॉक्यूमेंट तैयार कर लें और यहाँ पे इस तरह से लिया जाएगा। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि इस तरह से नॉलेजेबल वीडियो आप लोग को तुरंत पहुँचती रहे।